हाय फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, मैं आज आप सभी के लिए लेकर आया हूँ फरवरी 2019 का current affairs. तो फरवरी 2019 का ये पार्ट टू का current affairs है। कौन सा? पार्ट टू। पार्ट वन मैं का वीडियो डाल चुका हूँ, तो उस वीडियो को भी आप लोग देख लीजिएगा। दोस्तों, बहुत ही अच्छे अच्छे current affairs है। अगर आप इसे दो बार देख लेते हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा और रिवीजन के तौर पर भी बहुत अच्छा होगा। दोस्तों, सारे current affairs एग्जाम में आने लायक हैं, तो आइए देखते हैं। दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखिएगा। आइए पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है फ्रेंड्स, हाल ही में किसे आई सी ए आई का नया अध्यक्ष बनाया गया? तो अतुल कुमार गुप्ता को। किसे? अतुल कुमार गुप्ता को आई सी ए आई का नया अध्यक्ष बनाया गया। आइए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। तो नेक्स्ट प्रश्न है फ्रेंड्स, हाल ही में 2019 के F I H player of the year का खिताब किसने जीता? तो F I H player of the year का खिताब किसने जीता? तो मनप्रीत सिंह ने। किसने? मनप्रीत सिंह ने प्लेयर ऑफ द ईयर का खिताब जीता। आइए नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में प्रवासी भारतीय केंद्र और विदेशी सेवा संस्थान का नाम किनके नाम पर रखने का फैसला किया गया? तो सुषमा स्वराज। किनके नाम पर? सुषमा स्वराज जी के नाम पर प्रवासी भारतीय केंद्र और विदेशी सेवा संस्थान का नाम रखने का फैसला किया गया है। आइए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं फ्रेंड्स। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस भारतीय एक्टिविस्ट को डैन डेविड पुरस्कार प्रदान किया गया? तो डैन डेविड पुरस्कार गीता सेन को। किन्हें? गीता सेन को प्रदान किया गया है। अगला प्रश्न है, किस देश में पहली एआई पुलिस अफसर ईला को प्रदर्शित किया है? तो न्यूजीलैंड। किस देश में? न्यूजीलैंड में एआई पुलिस अफसर ईला को प्रदर्शित किया गया है। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, हाल ही में किसे ए आई सी एफ का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया? तो अजय पटेल को। किन्हें? अजय पटेल को ए आई सी एफ का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है, हरियाणा में हरियाणा के सीएम ने a commentary and digest on the air act 1981 पुस्तक का विमोचन किया, इसके लेखक कौन है? तो a commentary and digest on the air का लेखक है डॉक्टर के के खंडेवाल। कौन है? डॉक्टर के के खंडेवाल। आइए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं फ्रेंड्स। हाल ही में यूएई के नए क्रिकेट निर्देशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो सोबिन सिंह को। किसे? रॉबिन सिंह को यूएई के नए क्रिकेट निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, हाल ही में जारी रिपोर्ट में ब्रांड मूल्य में सबसे ज़्यादा बढ़ोतरी करने वाला बैंक कौन सा बना? तो इंडसइंड बैंक। कौन सा? इंडसइंड बैंक बना, जो ब्रांड मूल्य में सबसे ज़्यादा बढ़ोतरी करने वाला बैंक बन गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में किस राज्य में S C F cricket stadium का उद्घाटन किया गया? तो तमिलनाडु में। कहाँ? तमिलनाडु में S C F cricket stadium का उद्घाटन किया गया है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं।
हाल ही में किस देश ने नाटो का सदस्य बनने के लिए उत्तरी अटलांटिक संधि को मंजूरी दी है? तो किस देश ने? तो नॉर्थ मैसेडोनिया ने। नॉर्थ मैसेडोनिया ने नाटो का सदस्य बनने के लिए उत्तरी अटलांटिक संधि को मंजूरी दी है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में भारत का नया वित्त सचिव नियुक्त किया गया, तो देवाशीष पांडा। मार्च में नए वित्त सचिव बन गए हैं अजय भूषण पांडे। कौन बने हैं? अभी नए मार्च में जो वित्त सचिव बने हैं वो अजय भूषण पांडे बने हैं, उससे पहले देवाशीष पांडा थे। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, गो एयर के नए प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? तो गो एयर के नए प्रमुख विनय दुबे को। किन्हें? विनय दुबे को। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बाल कैंसर दिवस कब मनाया गया? तो 15 फरवरी को। कब? 15 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय बाल कैंसर दिवस मनाया गया। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, हाल ही में जारी आईओसी की बॉक्सिंग टास्क फोर्स की रैंकिंग में शीर्ष पे कौन सा रहा? तो अमित पंघाल। कौन रहे? Amit Panghal boxing task force की रैंकिंग में शीर्ष स्थान पे रहे हैं। अगला प्रश्न है, किस राज्य या यूटी में पहली बार ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का आयोजन किया जाएगा? तो जमी जम्मू कश्मीर में। कहाँ? जम्मू कश्मीर में पहली बार ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का आयोजन किया जाएगा। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, दो शहरों के बीच भारत की पहली इंटरसिटी इलेक्ट्रिक बस सेवा शुरू की गई है। तो हाल ही में किन दो शहरों के बीच? तो मुंबई और पुणे के बीच। कहाँ कहाँ? मुंबई और पुणे के बीच सिटी इलेक्ट्रिक बस सेवा शुरू की गई है। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, हाल ही में एनएसआईएल के प्रमुख कौन बने? तो जी नारायणन। कौन? जी नारायणन एनएसआईएल के प्रमुख बने हैं। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, हाल ही में टीईआरआई के पूर्व अध्यक्ष का निधन हो गया, इनका नाम क्या था? तो टेरी के पूर्व अध्यक्ष का निधन हो गया निधन हो गया, इनका नाम था राजेंद्र कुमार पचौरी। क्या था? राजेंद्र कुमार पचौरी। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य ने पौधारोपण को बढ़ावा देने के लिए प्यार का पौधा नामक पहल लॉन्च की है? तो प्यार का पौधा पहल नामक बिहार ने, किसने? बिहार ने लॉन्च किया है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं फ्रेंड्स। अगला प्रश्न है, हाल ही में आई फोर्ब्स के रियल टाइम बिलियनियर्स इंडेक्स के अनुसार भारत के दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने? तो राधा कृष्ण दमानी भारत के दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति बने हैं राधा कृष्ण दमानी। आइए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। हाल ही में पवन हंस लिमिटेड के नए अध्यक्ष व प्रबंध निर्देशक कौन बने? तो संजीव राजदान। कौन? संजीव राजदान पवन हंस लिमिटेड के नए अध्यक्ष व प्रबंध निर्देशक बन गए हैं। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, भारत का पहला रेलवे स्टेशन कौन सा होगा जहां रेलवे पटरियों के ऊपर फाइव स्टार होटल होगा? तो गांधीनगर रेलवे स्टेशन। कौन सा रेलवे स्टेशन होगा? गांधीनगर रेलवे स्टेशन, जहां भारत का पहला रेलवे स्टेशन है जहां रेलवे पटरियों के ऊपर फाइव स्टार होटल है। अगला प्रश्न है, हाल ही में इंडियन अचीवर्स अवार्ड 2020 से किसे सम्मानित किया गया? तो इंडियन अचीवर्स अवार्ड 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो डॉक्टर सोहिनी शास्त्री। किसे? डॉक्टर सोहिनी शास्त्री को सम्मानित किया गया है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, हाल ही में किस राज्य की सरकार ने कर्मचारियों के लिए पाँच दिवसीय कार्य सप्ताह की घोषणा की है? तो महाराष्ट्र की सरकार ने कर्मचारियों के लिए पाँच दिवसीय कार्य सप्ताह की घोषणा की है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं फ्रेंड्स, हाल ही में विश्व पेंगोलियन दिवस कब मनाया गया? तो 15 फरवरी को। कब? 15 फरवरी को विश्व पेंगोलियन दिवस मनाया गया। नेक्स्ट प्रश्न है फ्रेंड्स, हाल ही में किसने सतहत्तरवीं सीनियर नेशनल स्क्वैश चैंपियनशिप में पुरुष एकल का खिताब जीता? तो सौरभ घोषाल। कौन? सौरभ घोषाल सतहत्तरवीं सीनियर नेशनल स्क्वैश चैंपियनशिप में पुरुष एकल का खिताब जीता है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में हुए पैंसठवें अमेजन में बेस्ट फिल्म कौन सी रही? तो गली बॉय। कौन सा? गली बॉय पैंसठवें अमेजन में बेस्ट फिल्म रही। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, तो अगला प्रश्न है, ब्रिटेन में होने वाली संयुक्त राष्ट्र की जलवायु शिखर सम्मेलन का नेतृत्व कौन करेगा? तो आलोक शर्मा। कौन? आलोक शर्मा ब्रिटेन में होने वाली संयुक्त राष्ट्र की जलवायु शिखर सम्मेलन का नेतृत्व करेंगे। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, आइए देखते हैं अगला प्रश्न, हाल ही में कौन से रेलवे जोन ऊर्जा तटस्थ पर रेलवे स्टेशन का संचालन वाला देश पहला जोन बन गया? तो दक्षिण मध्य रेलवे। क्या? दक्षिण मध्य रेलवे जो है जोन ऊर्जा तटस्थ पर रेलवे स्टेशन का संचालन वाला देश का पहला जोन बन गया है। आइए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, भारत की तीसरी कॉरपोरेट यात्री ट्रेन का नाम क्या है? तो काशी महाकाल एक्सप्रेस। क्या नाम है? काशी महाकाल एक्सप्रेस भारत की तीसरी कॉरपोरेट यात्री ट्रेन का नाम है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में बायो एशिया समिट 2020 कहाँ शुरू हुआ? तो हैदराबाद में। कहाँ? हैदराबाद में बायो एशिया समिट 2020 शुरू हुआ। नेक्स्ट प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कहाँ बनकर तैयार हुआ है? तो अहमदाबाद में। कहाँ? अहमदाबाद में विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनकर तैयार हुआ है। अगला प्रश्न है, हाल ही में आरबीआई के अध्यक्ष के अनुसार 2018-19 में किस राज्य ने सर्वाधिक प्रोजेक्ट इन्वेस्टमेंट आकर्षित किया है? तो आंध्र प्रदेश। कौन सा राज्य ने? आंध्र प्रदेश में आरबीआई के अध्ययन के अनुसार 2018-19 में सर्वाधिक प्रोजेक्ट इन्वेस्टमेंट आकर्षित किया गया है।
नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में आई वर्ल्ड पॉपुलेशन रिव्यू की रिपोर्ट के अनुसार भारत अर्थव्यवस्था के मामले में कौन से नंबर पे आ गया? तो भारत अर्थव्यवस्था के अनुसार पाँचवें नंबर पे आ गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में किसे लॉरेंस स्पोर्टिंग मोमेंट अवार्ड दिया गया? तो सचिन तेंदुलकर को। किन्हें? सचिन तेंदुलकर को लॉरेंस स्पोर्टिंग मोमेंट अवार्ड दिया गया है। आइए अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, हाल ही में हरियाणा के अंबाला सिटी बस स्टैंड का नाम बदलकर किनके नाम पर रखने का फैसला किया गया? तो सुषमा स्वराज। किनके नाम पर? सुषमा स्वराज जी के नाम पर अंबाला सिटी बस स्टैंड का नाम बदलकर रखने का फैसला किया गया है। आइए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं फ्रेंड्स। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य के सीएम ने ड्रग माफियाओं से निपटने के लिए योधाबू नामक मोबाइल ऐप लॉन्च किया? तो केरल। केरल की राज्य सरकार ने, केरल के राज्य के सीएम ने ड्रग माफियाओं से निपटने के लिए योधाभू नामक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। अगला प्रश्न है, 2021 जूनियर पुरुष हॉकी विश्व कप की मेजबानी कौन करेगा? तो भारत करेगा। भारत 2021 जूनियर पुरुष हॉकी विश्व कप की मेजबानी करेगा। नेक्स्ट है, 2020 में होने वाले टोक्यो ओलंपिक का आदर्श वाक्य क्या है? तो united by emotion. United by emotion 2020 में होने वाले टोक्यो ओलंपिक का आदर्श वाक्य है। अगला प्रश्न है, हाल ही में परमाणु ऊर्जा संयंत्र शुरू करने वाला पहला अरब देश कौन सा है? तो UAE, United State of America. हाल ही में विद्युत विभाग के लिए परफॉर्मेंस रेगुलेशन एक्ट को लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश। कौन सा? उत्तर प्रदेश पहला राज्य है जहां विद्युत विभाग के परफॉर्मेंस रेगुलेशन एक्ट को लागू किया जाएगा। हाल ही में भारत का पहला सिंगल यूज प्लास्टिक फ्री हवाई अड्डा कौन सा बन गया? तो भारत का पहला सिंगल यूज प्लास्टिक फ्री हवाई अड्डा इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। कौन सा? इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट बन गया। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, फीफा अंडर 17 महिला football W C twenty twenty world cup 2020 में किस शहर में नहीं खेला जाएगा? तो अहमदाबाद में खेला जाएगा, भुवनेश्वर में खेला जाएगा, गुवाहाटी में खेला जाएगा, नई दिल्ली में नहीं खेला जाएगा। फीफा अंडर 17 महिला फुटबॉल वर्ल्ड कप 2020 नई दिल्ली में नहीं खेला जाएगा। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में केंद्र सरकार ने आईडीएसए का नाम बदलकर किनके नाम पर करने की घोषणा की है? तो मनोहर पारिकर। किनके नाम पर? मनोहर पारिकर के नाम पर करने की घोषणा की है। हाल ही में मृदा स्वास्थ्य कार्ड दिवस कब मनाया गया? तो 19 फरवरी को। कब? 19 फरवरी को मृदा स्वास्थ्य कार्ड दिवस मनाया गया।
भारत में ऑस्ट्रेलिया के नए उच्चायुक्त किसे बनाया गया? तो भारत में ऑस्ट्रेलिया के नए उच्चायुक्त बैरी ओ फ्रेल, किसे? बैरी ओ फ्रेल को बनाया गया। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, हाल ही में अफगानिस्तान के दोबारा राष्ट्रपति कौन बन गए? तो अशरफ गनी। अशरफ गनी अफगानिस्तान के दोबारा राष्ट्रपति बन गए हैं। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, हाल ही में जारी विश्व भाषा डेटाबेस एथनोलॉग के बाईसवें संस्करण में 2019 में दुनिया के सबसे ज़्यादा बोले जाने वाला किसे बताया गया है? तो अंग्रेजी। अंग्रेजी जो है विश्व भाषा डेटाबेस एथनोलॉग के बाईसवें संस्करण में दुनिया में सबसे सबसे ज़्यादा बोले जाने वाला भाषा है अंग्रेजी। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, हाल ही में किसे अगले सीवीसी मुख्य सतर्कता आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया? तो संजय कोठारी को। किन्हें? संजय कोठारी को सीवीसी मुख्य सतर्कता आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, हाल ही में जारी टाइम्स हायर एजुकेशन रैंकिंग में आईएससी बी किस स्थान पर है? तो सोलहवें स्थान पर। तो जारी टाइम्स हायर एजुकेशन रैंकिंग में में सोलहवें स्थान पर है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य में लिथियम का भंडारण पाया गया है? तो कर्नाटक में। कहाँ? कर्नाटक में लिथियम का भंडार पाया गया है। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, हाल ही में विश्व सामाजिक न्याय दिवस कब मनाया गया? तो 20 फरवरी को। कब? 20 फरवरी को विश्व सामाजिक न्याय दिवस मनाया गया। हाल ही में गेल इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने? तो मनोज जैन। कौन? मनोज जैन गेल इंडिया के नए अध्यक्ष बने। हाल ही में किसे मुख्य सूचना आयुक्त चुना गया? तो बिमल जुल्का को। किन्हें? बिमल जुल्का को मुख्य सूचना आयुक्त चुना गया 2020। हाल ही में जारी state of India birds report 2020 के अनुसार किस पक्षी की प्रजाति की संख्या में काफ़ी अधिक वृद्धि हुई है? तो भारतीय मोर। कौन सी? भारतीय मोर प्रजाति की संख्या में काफ़ी अधिक वृद्धि हुई है। हाल ही में 2020 में एएफसी महिला एशियाई कप की मेजबानी किस देश को मिली है? तो भारत को। नेक्स्ट प्रश्न, हाल ही में किसने भारत 2020 और इंडिया 2020 पुस्तकों का विमोचन किया है? तो प्रकाश जावड़ेकर ने। किसने? प्रकाश जावड़ेकर ने भारत 2020 और इंडिया 2020 पुस्तकों का विमोचन किया है।
नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में टीटबोर किस राज्य का पहला शून्य कचरा शहर बन गया? तो असम का। टीटबोर जो है असम का पहला शून्य कचरा शहर बन गया है। नेक्स्ट प्रश्न है फ्रेंड्स, हाल ही में किस भारतीय को अमेरिका के अपील कोर्ट के डीसी सर्किट का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया? तो श्रीनिवासन। किन्हें? श्रीनिवासन को अमेरिका के अपील कोर्ट के डीसी सर्किट का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस कब मनाया गया? तो 21 फरवरी को। कब? 21 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया गया। हाल ही में जारी world wide education for the future index में भारत किस स्थान पे है? तो पैंतीसवें स्थान पे है। कितने? पैंतीसवें स्थान पे है। नेक्स्ट प्रश्न है फ्रेंड्स, हाल ही में किसे E Y entrepreneur of the year award 2019 से सम्मानित किया जाएगा? तो किरण मजूमदार शाह को। किसे? किरण मजूमदार शाह को entrepreneur preneur of the year award 2019 से सम्मानित किया जाएगा। हाल ही में दुनिया में दुनिया को कट, कॉपी और पेस्ट को की सौगात देने वाले कंप्यूटर साइंटिस्ट लैरी टेस्लर का निधन हो गया। ये किस देश के थे? तो यूएसए के थे। कहाँ के थे? यूएसए के थे। साइंटिस्ट लैरी टेस्लर, जिनका हाल ही में निधन हो गया। हाल ही में E S P N sports award में the coverage the courage award पाने वाली पहली विजेता कौन बन गई? तो दूती चंद। कौन? दूती चंद बन गई द करेज अवार्ड पाने वाली पहली विजेता। हाल ही में निम्न में से किसे C A M S COP thirteen में लुप्त प्राय प्रवासी प्रजाति के रूप में घोषित नहीं किया गया है? तो भारतीय मोर को लुप्त प्राय प्रवासी प्रजाति के रूप में घोषित नहीं किया गया है। हाल ही में धनलक्ष्मी बैंक के एमडी और सीईओ कौन बने? तो सुनील गुरबख्शनी। सुनील गुरबख्शनी हाल ही में धनलक्ष्मी बैंक के एमडी और सीईओ बने। भारत किस देश में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मेले में गेस्ट ऑफ ऑनर होगा? तो मेडागास्कर। किस देश में? मेडागास्कर में भारत भारत जो है मेडागास्कर में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मेले में गेस्ट ऑफ द ऑनर होगा। हाल ही में कहाँ चित्र भारती फिल्म महोत्सव का आयोजन किया गया? तो अहमदाबाद में। चित्र भारती फिल्म महोत्सव का आयोजन अहमदाबाद में किया गया। किस राज्य में सोने के भंडार की खोज की गई? तो उत्तर प्रदेश में। कहाँ? उत्तर प्रदेश में सोने के भंडार की खोज की गई। हाल ही में किसे पीएम का सलाहकार नियुक्त किया गया? तो अमरजीत सिन्हा। किसे? अमरजीत सिन्हा को पीएम का सलाहकार नियुक्त किया गया।
हाल ही में रॉस टेलर क्रिकेट के तीनों प्रारूपों में 100 मैच खेलने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी बन गए। वे किस देश के हैं? तो वे न्यूजीलैंड के। कहाँ के? न्यूजीलैंड के हैं। हाल ही में आयरलैंड के पीएम ने इस्तीफा दे दिया, उनका नाम क्या है? तो लियो बरादकर। लियो बरादकर आयरलैंड के पीएम थे जिन्होंने इस्तीफा दे दिया। हाल ही में जारी स्थिरता सूचकांक में भारत किस स्थान पर है? तो सतहत्तरवां स्थिरता सूचकांक में भारत 77 स्थान पर है। हाल ही में जारी नेचर रैंकिंग इंडेक्स 2020 में किस संस्थान ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया? तो सीएसआईआर दिल्ली ने। किसने? सीएसआईआर दिल्ली ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया। हाल ही में स्वीडन ने एक एमएन डॉलर के पुरस्कारों की घोषणा की है, इन पुरस्कारों का नाम क्या है? तो फूड प्लैनेट प्राइज। क्या नाम है? Food planet prize. हाल ही में यूपी यूपी के प्रयाग घाट स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा गया? तो प्रयागराज संगम। प्रयागराज प्रयाग घाट स्टेशन का नाम बदलकर प्रयागराज संगम रखा गया। हाल ही में भारत अमेरिका व्यापार परिषद ने किसे ग्लोबल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का अध्यक्ष नियुक्त किया है? तो ग्लोबल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का अध्यक्ष विजय आडवाणी को नियुक्त किया है। हाल ही में पॉलिसी बाजार कंपनी के नए सीईओ कौन बने? तो सर्ववीर सिंह। कौन बने? सर्ववीर सिंह पॉलिसी बाजार कंपनी के नए सीईओ बने। हाल ही में चैटबॉट आस्क दिशा को अपग्रेड किया गया, यह किसकी चैटबॉट है? तो चैटबॉट आईआरसीटी की चैटबॉट है। हाल ही में किसे France Presse Kate Webb prize से सम्मानित किया गया? अहमर खान को। किन्हें? अहमर खान को France Presse Kate Webb prize से सम्मानित किया गया। इनफ्लाइट संचार सेवा शुरू करने वाली पहली भारतीय एयरलाइन कौन सी होगी? तो विस्टारा। कौन सी? विस्टारा पहली फ्लाइट संचार सेवा शुरू करने वाली भारतीय एयरलाइंस होगी। हाल ही में let me say it now नामक पुस्तक किसने लिखी? तो राकेश मारिया। किसने? राकेश मारिया ने let me say it now नामक पुस्तक लिखी। हाल ही में दादा साहेब फाल्के इंटरनेशनल अवार्ड 2020 में बीस एक्टर का बीस बेस्ट एक्टर का खिताब किसने जीता? तो ऋतिक रोशन ने। किसने? ऋतिक रोशन ने। हाल ही में कहा भारत के पहले तैरते घाट यानी फ्लोटिंग जेटी जेट्टी का उद्घाटन किया गया? तो गोवा में। कहाँ? पहले तैरते घाट का आयो का उद्घाटन गोवा में किया गया।
हाल ही में किसे लंदन के वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड से सम्मानित किया गया? तो मनोज कुमार को। किन्हें? मनोज कुमार को, को लंदन के वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड से सम्मानित किया गया है। हाल ही में किसे दोबारा भारतीय रोइंग महासंघ का अध्यक्ष चुना गया? तो राजलक्ष्मी सिंहदेव को। किसे? राजलक्ष्मी सिंहदेव को दोबारा भारतीय रोइंग महासंघ का अध्यक्ष चुना गया है। 2020 में होने वाले AIBA विश्व कप के नए फॉर्मेट की मेजबानी कौन करेगा? तो रूस करेगा। कौन? रूस। हाल ही में किसे 2020 के ACRB महिला उत्कृष्ट पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? तो डॉक्टर नीति कुमार को। किसे? डॉक्टर नीति कुमार को 2020 के ACRB महिला उत्कृष्टता पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। हाल ही में किसने फ्रांस में चौंतीसवां कॉन ओपन शतरंज टूर्नामेंट जीता? तो डी गुकेश। किसने? डी गुकेश ने फ्रांस में चौंतीसवां कॉन ओपन शतरंज टूर्नामेंट जीता। हाल ही में किस स्टेशन में भारत की पहली स्कॉट मशीन लगाई गई? तो आनंद विहार रेलवे स्टेशन पर भारत की पहली स्कॉट मशीन लगाई गई। हाल ही में रिस्क बैंक में विश्व की पहली डिजिटल मुद्रा का परीक्षण किया गया, इसका नाम क्या है? तो ई कोरोना। रिस्क रिक्स रिक्स बैंक में विश्व की पहली डिजिटल मुद्रा का परीक्षण किया गया, तो इसका नाम ई कोरोना है। क्या? ई कोरोना। हाल ही में AFC चैंपियनशिप लीग के लिए क्वालिफाई करने वाला पहला भारतीय क्लब बन गया तो गोवा। कौन बन गया? गोवा। हाल ही में भारतीय उत्पाद शुल्क दिवस कब मनाया गया? तो 24 फरवरी को। कब? 24 फरवरी को। हाल ही में मिस लीवा दीवा यूनिवर्स 2020 का खिताब किसने जीता? तो एडलिन कैस्टेलिनो। एडलिन कैस्टोलिनो ने मिस लीवा दीवा यूनिवर्स 2020 का खिताब जीता। हाल ही में खुले पानी में सबसे तेज तैरने का विश्व रिकॉर्ड किसने बनाया? जिया राम ने। किसने? जिया राम में खुले पानी में सबसे तेज तैरने का रिकॉर्ड बनाया। हाल ही में किस देश के रेस्टोरेंट ने मिल्क शेक में सबसे ज़्यादा वैरायटी होने के लिए गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड जीता? तो साउथ अफ्रीका। किस देश? साउथ अफ्रीका में। हाल ही में that and inside story नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया? तो एम वेंकैया नायडू ने। किसने? एम वेंकैया नायडू ने। वाणिज्य मंत्रालय के अनुसार 2018-19 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदारी देश कौन सा बन गया? अमेरिका। कौन सा देश? अमेरिका बन गया।
हाल ही में नई दिल्ली में हुई एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में भारत की रैंक क्या रही? तो भारत की रैंक तीसरी रही। हाल ही में खोजी गई सी ग्रेटन ग्रेटा थनबर्ग किसकी प्रजाति है? तो घोंघा की प्रजाति है। किसकी? घोंघा की प्रजाति है। हाल ही में किस राज्य की सरकार ने जगन्ना बस्ती दिवेना योजना शुरू की? तो आंध्र प्रदेश। किस राज्य की सरकार ने? आंध्र प्रदेश की सरकार ने। हाल ही में अफ्रीकी देश टोगो के राष्ट्रपति कौन बने? तो फोरे नाससिम्बे। फोरे नाससिम्बे अफ्रीकी देश टोगो के राष्ट्रपति बने। हाल ही में वाहनों के लिए यूनिफाइड रजिस्ट्रेशन कार्ड लॉन्च करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया? तो Madhya Pradesh. Unified registration card launch करने वाला देश का पहला राज्य बन गया। हाल ही में एनपीसीआई ने यूपीआई को बढ़ावा देने के लिए किस नाम से एक जागरूकता अभियान शुरू किया? तो यूपीआई चलेगा। क्या यूपीआई चलेगा? हाल ही में मास्टर कार्ड का एग्जीक्यूटिव चेयरमैन नियुक्त किया गया अजय बंगा को। किन्हें? अजय बंगा को। हाल ही में जारी विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2019 में सबसे ज़्यादा प्रदूषित देश कौन सा है? तो बांग्लादेश। कौन सा देश है? बांग्लादेश। हाल ही में आरबीआई ने नया आदर्श वाक्य या मोटो जारी किया, वो क्या है? तो cash is king but digital is divine. Cash is king but digital is divine. हाल ही में जारी दैनिक डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर पे आउट 2019-20 सूचकांक में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो हरियाणा। हाल ही में पीएम उज्ज्वला योजना के अंतर्गत 100 परसेंट एलपीजी कवरेज वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो हिमाचल प्रदेश। हाल ही में किसे फ्रांस में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया गया? तो जावेद अशरफ को। किसे? जावेद अशरफ को। हाल ही में भारत और किस देश के बीच इंद्रधनुष अभ्यास 2020 का पांचवां संस्करण शुरू हुआ? तो ब्रिटेन। किसके बीच? ब्रिटेन के बीच। हाल ही में सिबिल के नए एमडी और सीईओ कौन बने? राजेश कुमार। कौन? राजेश कुमार। हाल ही में मारिया शारापोवा ने टेनिस से संन्यास की घोषणा कर दी, ये किस देश की है? तो मारिया शारापोवा रूस की है। कहाँ की? रूस की। हाल ही में जारी फॉर्चून की top 20 big companies to work for 2020 की सूची में शामिल एकमात्र भारतीय कंपनी कौन सी है? तो टीसीएस है। कौन सी? टीसीएस। हाल ही में किस क्रिकेटर को पाकिस्तान सरकार द्वारा मानद नागरिकता प्रदान की जाएगी? तो डैरेन सैमी को। किसे? डैरेन सैमी को। दोस्तों सारे current affairs फरवरी के भी समाप्त हुए। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ दोस्तों लाइक एंड सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching.